Hello friends and welcome to Desi Tardga आज हम instant कलाकन बनाने जा रहे हैं Traditionally कलाकन बनाने के लिए पहले दूद से छेना बनाया जाता है और फिर छेने को दूद और चीनी के साथ पकाकर कलाकन बनाया जाता है Time और effort को save करने के लिए आज हम पनीर और condensed milk से कलाकन बनाएंगे तो आये चलिए सबसे पहले इंग्रीडियंट्स नोट कर लेते हैं एक कप स्वीटें कंडेंस मिल्क दो टेबल स्पून बारीक कटे हुए पिस्ते दो टेबल स्पून मिल्क पाउडर दाइसो ग्राम पनीर एक टी स्पून घी सबसे पहले हम एक बॉल में पनीर लेंगे और पनीर को दोनों हाथों से तोड़ कर क्रमली मिक्षर बनाएंगे इस रेसिपी के लिए पनीर का मिक्षर ग्रेनी रखना है पनीर का क्रमली मिक्षर तयार है अब हम इसमें मिल्क पाउडर और स्वीटन कंडेंस मिल्क डाल कर अच्छे तरह से मिक्स करेंगे एक छोटी कटोरी में केसर लेंगे और इसमें एक दो तीस्पून गरम पानी डाल कर अच्छे तरह से मिक्स करेंगे अब हम एक नॉन स्टिक पैन में घी डालेंगे और घी के गरम हो जाने पर हम इसमें पनीर और कंडेंस मिल्क का मिक्षर डालेंगे इस मिक्षर को लो फ्लेम पर 10-12 मिनिट तक लगतार जलाते हुए भूजेंगे जब तक कि ये मिक्षर अच्छे तरह से पक ना जाए करीब 12 मिनिट हो गए हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं पनीर मिक्षर काफी गाड़ा हो गया है अब हम इसमें रोज वाटर और इलाइची पॉलर डालेंगे और मिक्षर को 2-3 मिनिट तक पकाएंगे जब तक कि मिक्षर डोप वामना करने लगे करी पार डालें और रहे हैं पाड़ा करने बादनियआ में प्वारें ऑमना करने या इiez हल्ग वारा बाद़ी देल गटने अंपे method कि मिक्रेश टूएं जहरे टो कलाकन तयार है अब हम स्टोफ को आफ कर देंगे और मिक्षर को किसी प्लेट में ट्रांस्वर करेंगे प्लेट को पहले घी या बटर से ग्रीज करेंगे फिर कलाकन को प्लेट में डाल कर स्पैचुला की हेल्प से स्क्वार शेप फॉर्म करेंगे अब हम कलाकन को सैफ्रोन वाटर और कटे हुए पिस्ते से गानिश करेंगे प्लेट करेंगे पिस्ते को स्पैचुला से जेंटली प्रेस करेंगे कलाकन को रूम टेंपरेचर पर एक खंटे के लिए रख देंगे कलाकन को स्क्वार या अपनी पसंद के किसी भी शेप में काट कर सर्फ करेंगे इंस्टेंट कलाकन तयार है जो की बहुती सॉफ्ट और दानेदार बना है और ये खाने में भी बहुती स्वादिश्ट है कलाकन को फ्रिज में रख कर तीन चार दिन तक कंज्यूम किया जा सकता है